Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, आपका अपने चैनल हेमंत एएलपी पर स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पर्यावरण का पहला चैप्टर पारिस्थितिकी एवं पारिस्थितिक तंत्र यानी इकोलॉजी एंड इकोसिस्टम के बारे में पूरी जानकारी लेंगे और इसमें पूरा का पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा जो आपको पहले से पढ़े हुए अगर हैं तो एक घंटे आधे घंटे में रिवीजन के लिए लगभग जितने भी क्वेश्चन इस चैप्टर से बन सकते हैं सारे के सारे आपको इसमें देखने को मिलेंगे। दोस्तों, आप चाहे किसी टीचर का एग्ज़ाम दे रहे हो, UP TET, super TET, C TET या आप पीसीएस का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो भी यह वीडियो आपको समझ में आएगा। आपके लिए यह बहुत ही बेनिफिशियल होगा। चाहे आप बीयू खंड शिक्षा अधिकारी का एग्ज़ाम भी अगर आप दे रहे हो तब भी इसको देखें, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन जो है आपका फंसेगा। इसको हमने नाम दिया है रिवीजन एक्सप्रेस। जब आप कुछ पढ़ चुके हैं तो उसको रिवीजन जल्दी जल्दी करने के लिए इस रिवीजन एक्सप्रेस का पहला चैप्टर और पहला पार्ट है जिसे आप समझते चलिए। जो क्वेश्चन टफ होगा उसको हम समझाते चलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा सरोवर या झील में तेजी से वृद्धि करते हैं। मतलब चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा चीज़ है जो झील में बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं। तो दोस्तों देखिए झील में सबसे तेज़ी से बढ़ते हैं जलकुंभी। तो जलकुंभी जो एक ऐसा पौधा है जो झील या सरोवर में बहुत तेज़ी से बढ़ता है और सारे के सारे बहुत तेज़ी से नहीं बढ़ते हैं, हालांकि झील में और सब भी रहते हैं। ठीक है, अगला है वन के पेड़ों की छालों पर उगे मिलते हैं। तो दोस्तों देखिए वन की पेड़ों की छालों पर काई काई जैसा आपको देखने को मिलता होगा, जिसे आप क्या कहते हैं, लाइकेन। तो वन के पेड़ों की छालों पर ज़्यादातर लाइकेन उगे होते हैं और यह कवक और शैवाल का सम्मिलित रूप होता है और इसे सहजीवी भी कहते हैं। ठीक है, अगला है हैदराबाद में स्थित हुसैन सागर झील। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बन सकता है <coughs> कि हुसैन सागर झील कहाँ पे स्थित है, तो हैदराबाद में। तो हैदराबाद में स्थित हुसैन सागर झील किस जीव की वृद्धि से नष्ट हुई? मतलब एक ऐसा जीव है इन्हीं चारों में से जो इतना तेज़ी से बढ़ने लगा कि हैदराबाद की झील यानी हुसैन सागर ही एकदम नष्ट हो गया। तो आपको हमने अभी बताया था कि झील या सरोवर में सबसे तेज़ी से बढ़ने वाला चीज़ क्या है, जलकुंभी है। तो जलकुंभी के कारण ही हैदराबाद में स्थित हुसैन सागर झील जो है नष्ट हो गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है मरुस्थल में उगने वाले पौधे को क्या कहते हैं? तो दोस्तों देखिए मरुस्थल में उगने वाले पौधे को जीरोफाइट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? जीरोफाइट्स। और देखिए दोस्तों हैलोफाइट्स किसे कहते हैं? तो हैलोफाइट्स जो समुद्र में उगने वाले पौधे होते हैं उन्हें हम हैलोफाइट्स कहते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं तो देखते हैं पांचवें नंबर क्वेश्चन पे। तो पादप वृद्धि हेतु सबसे उपयुक्त क्या है? तो देखिए पादप को बढ़ने में सबसे उपयुक्त, मतलब आप पौधा कहाँ पे लगाएंगे कि बहुत तेज़ बढ़ेगा, बहुत अच्छे से बढ़ेगा, तो वह होगा दोमट मिट्टी में। और दोमट मिट्टी उपनाम है बांगुर मिट्टी या जो जलोढ़ मिट्टी आप कहते हैं उसका उपनाम है दोमट मिट्टी। तो कोई भी पौधा है अगर उसको बढ़ाना है तो दोमट मिट्टी में लगा सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक किसी स्थान की वनस्पति निर्धारित करती है? तो दोस्तों किसी स्थान की वनस्पति जो है वहाँ की वर्षा निर्धारित करती है। जैसे आप कहते हैं कि वर्षा जब ज़्यादा होगी तो वहाँ पे हम बैठाएंगे धान, और वर्षा जहाँ पे कम होगी वहाँ पे हम बैठाएंगे गेहूँ, अरहर। तो सोच लीजिए कि वर्षा ही निर्धारित करती है कि किस वनस्पति के लिए यहाँ पे उपयुक्त वातावरण जलवायु मिलेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पौधे किस प्रकार का जल अवशोषित करते हैं? तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है कि पौधे किस प्रकार का जल जो है अवशोषित करते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे चार ऑप्शन है, गुरुत्वीय जल, केशिका जल, आर्द्रता जल और क्रिस्टलीय जल। तो ऐसे पौधे होते हैं और पौधे जो है कैसे, गुरुत्वीय जल तो है नहीं कि मतलब जल को ऊपर से नीचे खींचते हैं, आर्द्रता जल से भी नहीं खींचेंगे, क्रिस्टलीय जल से भी नहीं, और केशिका तो आप जानते हैं कि किसी भी पौधे में जो है पानी जो जाता है वो केशिकात्व के नियम से ही जाता है, तो केशिका जल जो होता है इसी को पौधे जो है अवशोषित करते हैं। अगला है मरुस्थल पादप अधिकतर होते हैं। जो मरुस्थल में पादप उगते हैं वह अधिकतर कैसे होते हैं? शाकीय होते हैं, मतलब ब्रांचेज उसमें ज़्यादा होती हैं, शाखाएं ज़्यादा होती हैं, या पर्व होता है यानी पत्तियां ज़्यादा होती हैं, या पर्णाभिवृत्ति होती हैं। तो इनमें से ये सब गलत है। बस सही है कि मरुस्थल के जो पादप होते हैं वह मांसल होते हैं, मतलब उसमें जो है मांस ज़्यादा पाया जाता है। जैसे नागफनी होता है उसमें देखिए क्या होता है, वहाँ पे कोई भी शाख नहीं होती है, कोई भी पर्व नहीं, बल, बल्कि वह कैसा होता है, मांसल होता है। तो मरुस्थल में जब भी आपको आ, करना है तो आप उसे याद कर लीजिए नागफनी को, तो वह मांसल होता है। अगला क्वेश्चन है नौवां, घास स्थलीय परितंत्र में संख्या का पिरामिड कैसे बनता है? तो दोस्तों देखिए घास स्थलीय परितंत्र में संख्या का पिरामिड कैसे बनता है, तो घास हमेशा सीधे जामती है। तो हम आपको यहाँ पे सारे के सारे आ, उसको क्लियर कर देते हैं कि कौन कैसे बनता है। देखिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं जीव संख्या का पिरामिड, यानी सबसे पहले हम बात करेंगे संख्या पिरामिड के बारे में। दूसरी हम बात करेंगे कि जीव के भार के पिरामिड में, और तीसरी बात करेंगे हम ऊर्जा का पिरामिड में। तो देखिए दोस्तों ऊर्जा का पिरामिड सदैव सीधा बनता है। ऊर्जा का पिरामिड किसी के लिए भी सदैव कैसा बनता है, सीधा बनता है। तो हमको ऊर्जा से अब कोई मतलब नहीं। संख्या का पिरामिड जो होता है वो सीधा भी बनता है और उल्टा भी बनता है। वैसे भार का पिरामिड भी जो होता है सीधा भी बनता है और उल्टा भी बनता है, जबकि ऊर्जा का पिरामिड हमेशा कैसा बनता है, सीधा बनता है। अब हम बात करते हैं <coughs> जीव संख्या का पिरामिड, यानी संख्या पिरामिड में अब देखेंगे हम कि संख्या पिरामिड में अगर घास का है, अगर यहाँ पे जो सीधा हमने बताया है, अगर घास है और फसल है तो घास और फसल दोनों सीधा बोया जाता है तो उसका संख्या पिरामिड क्या होगा, सीधा होगा। जबकि पेड़ अगर हम तालाब में देखते हैं तो पेड़ दिखाई देता है उल्टा, तो इसलिए पेड़ का आ, संख्या पिरामिड जो होगा वह कैसा होगा, उल्टा होगा। समझ में आया? समझ में आया कि नहीं समझ में आया? आपको रट लेना है कि घास का और फसल का दोनों का संख्या पिरामिड कैसा होगा, सीधा, क्योंकि घास और फसल दोनों सीधे बोते हैं। जबकि पेड़ को तालाब में देखेंगे तो कैसा दिखाई देगा, उल्टा, तो पेड़ का संख्या पिरामिड जो होता है उल्टा होता है। दूसरा आ जाते हैं भार पे। तो देखिए दोस्तों, भार का पिरामिड जो होता है वह कैसा होता है, अगर अब वन है या घास है, वन है या घास है, तो वन भी सीधे सीधे होता है, सीधा सीधा पेड़ होता है, और घास है तो घास तो सीधा होता ही है, तो इसका घास हो चाहे वन हो उसका भार पिरामिड कैसा होगा, सीधा होगा। जबकि पेड़ को तालाब में देखें हम तो पेड़ का पेड़ उल्टा दिखाई दिया, और तालाब में अगर पेड़ को देखें तो तालाब उल्टा दिखाई दिया, तो तालाब और पेड़ एक दूसरे के विरोधी मतलब उल्टा उल्टा वाले हैं, जबकि इधर वाले जो चीज़ सीधे होते हैं वो सीधे ही हैं। इस तरीके से आपको याद करना है। तो अब देखिए घास हमेशा सीधा है, चाहे वो संख्या पिरामिड की बात करे चाहे भार पिरामिड की बात करे, दोनों में घास कैसा होगा, सीधा होगा। होगा कि नहीं होगा, क्योंकि घास सीधा जमता है। ठीक है, अगला है परितंत्र में ऊर्जा का पिरामिड होता है। तो हमने बता दिया कि ऊर्जा का पिरामिड सदैव कैसे होता है, सीधा होता है। ऊर्जा का पिरामिड सदैव कैसा होता है, सीधा होता है। अगला है एक तालाब। अब देखिए पेड़ को देखेंगे तालाब में तो पेड़ का संख्या पिरामिड क्या होगा, उल्टा होगा। जबकि तालाब को देखेंगे तो तालाब का भार पिरामिड क्या होगा, उल्टा होगा। तो वही पूछा है कि तालाब का जीव भार का पिरामिड क्या होगा, तो क्या होगा, उल्टा होगा। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। घास स्थली तथा वन परितंत्र में जीव भार का पिरामिड कैसा होगा, तो हमने बताया कि घास हमेशा, वन हमेशा, ठीक है, घास हो चाहे वन हो चाहे फसल हो, चाहे वो संख्या पिरामिड पूछे चाहे जीव पिरामिड पूछे, हमेशा सदैव सदैव सीधा होगा। बस उल्टा वही होगा कि पेड़ को अगर तालाब में देखेंगे तो पेड़ और तालाब दोनों का उल्टा होगा, वो चाहे संख्या पिरामिड मतलब संख्या पिरामिड में पेड़ उल्टा होगा और जीव भार पिरामिड में तालाब का उल्टा होगा, बस दो ही चीज़ उल्टा होगा, बाकी सब कैसे होंगे, सीधे होंगे। अगला है खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह होता है। दोस्तों खाद्य जाल रहे, ठीक है, चाहे खाद्य श्रृंखला रहे, दोनों में ऊर्जा का प्रवाह जो होता है एक दिशीय ही होता है, इसको आपको याद रखना है, एक दिशा में ऊर्जा का प्रवाह होता है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह। तो क्वेश्चन नंबर चौदह में है कि एक खाद्य स्तर से दूसरे खाद्य स्तर में जाने पर ऊर्जा का ह्रास होता है।
तो एक खाद्य स्तर से या एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में जब जाएँगे तो कितनी ऊर्जा नष्ट हो जाती है, ये चीज़ आपसे पूछा है। तो ऊर्जा का ह्रास होगा 90 परसेंट, जबकि 10 परसेंट ऊर्जा केवल अगले पोषण स्तर में पहुंचेगी। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम पारिस्थितिक स्तूप की परिसंकल्पना किसने प्रस्तुत की थी? तो दोस्तों देखिए, सर्वप्रथम पारिस्थितिक स्तूप की परिसंकल्पना जो है चार्ल्स एल्टन ने की थी। और पारिस्थितिक स्तूप क्या होता है उसको मैं आपको समझा देता हूँ। दोस्तों देखिए, पारिस्थितिक पिरामिड जो हमने पढ़ा है, पारिस्थितिक पिरामिड जो तीन प्रकार के होते हैं, एक जीव संख्या का पिरामिड, एक जीव भार का पिरामिड, एक संचित ऊर्जा का पिरामिड। तो उसी पिरामिड को ही हिंदी में कहते हैं स्तूप। तो आपसे पूछेगा पारिस्थितिक स्तूप की परिसंकल्पना किसने दी है, तो चार्ल्स एल्टन ने ही दी है पारिस्थितिक पिरामिड की संकल्पना 1927 में। ठीक है, इसीलिए इसे एल्टोनियन पिरामिड या एल्टोनियन स्तूप भी कहते हैं। ये तीन प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सूर्य के प्रकाश में उगने वाले पादप को क्या कहेंगे? तो दोस्तों देखिए, सूर्य के प्रकाश में उगने वाले पौधों को क्या कहेंगे? तो आतपोद्भिद कहते हैं। क्या कहते हैं? आतपोद्भिद। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों देखिए, सूर्य प्रकाश में उगने वाले पौधों को आतपोद्भिद कहते हैं। अब बात कर लेते हैं कि जलोद्भिद किसे कहते हैं, हाइड्रो एम्फीबियंस। ठीक है, देखिए कुछ पौधे जल में डूबे हुए या स्वतंत्र रूप से तैरते हुए या जड़ों द्वारा मृदा में धंसे हुए प्लस शेष भाग पानी में तैरता हुआ अथवा जल स्तरीय रूप में पाए जाते हैं, ये सभी जलोद्भिद कहलाते हैं। इसी प्रकार औसत जल में उगने वाले पौधे समोद्भिद कहलाते हैं एवं कम जल में उगने वाले पौधे मरुद्भिद कहलाते हैं। मतलब अगर ये है तो मर गया है, मर गया है क्यों? क्योंकि जल की कमी है। जहाँ पे सबसे ज़्यादा जल की कमी होती है वहाँ पे पाए जाने वाले पौधे कहलाते हैं मरुद्भिद। जहाँ पे सबसे ज़्यादा जल होती है वहाँ वाले पौधे कहलाते हैं जलोद्भिद। क्या कहलाते हैं? जलोद्भिद। और जहाँ पे समान, मतलब औसत निकालना पड़े कि ना तो ज़्यादा ना तो कम, तो वहाँ पे समान पाया जाता है तो उसे समोद्भिद पौधे कहते हैं। ये तीनों जल से संबंधित हैं। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। तो अधिक वर्षा वाले उष्ण क्षेत्रों में भारी वर्षा होती है, अतः वहाँ पर कौन से वन होते हैं? वहाँ पे कौन से वन होते हैं जहाँ पे खूब वर्षा होती है? तो दोस्तों देखिए, वहाँ पे वन होते हैं सदा हरित वन। कैसे वन होते हैं? सदा हरित वन होते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह का ऑप्शन नंबर ए सही है, सदा हरित वन होते हैं या सदा बहार वन होते हैं, क्योंकि वहाँ पे उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में तापमान अधिक होने के कारण वर्षा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए जैव विविधता बहुत अधिक पाई जाती है, अर्थात वहाँ पे पाए जाने वाले वन को सदा हरित वन कहते हैं। अगला है, उन क्षेत्रों में जहाँ ग्रीष्म में भारी परंतु शरद ऋतु में कम वर्षा होती है, वहाँ कौन से वन मिलते हैं? तो दोस्तों देखिए क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर है घास वन। मतलब जहाँ पे गर्मी में भारी वर्षा होती है तथा ठंडी में कम, तो जब ठंडी में कम वर्षा होती है तो सारे घास जो होते हैं वो कम हो जाते हैं, लेकिन गर्मी में ज़्यादा हो जाते हैं, तो घास वन पाया जाता है कहाँ पे? जब गर्मी में भारी बारिश हो परंतु शरद ऋतु यानी ठंडी में कम बारिश हो तो वहाँ पे पाया जाएगा घास वन। अगला है वायुमंडल का वह क्षेत्र जिसमें बादलों का बनना, बिजली कड़कना, तूफानों व आंधियों का होना पाया जाता है, वह होता है क्षोभ मंडल या इसे कहते हैं ट्रोपोस्फीयर। क्या कहते हैं? ट्रोपोस्फीयर। अगला है लवणीय मृदा में उगने वाले पदार्थों को क्या कहते हैं? तो हमने अभी बताया था कि समुद्र में उगने वाले पादपों को कहते हैं हैलोफाइट। अगला है मृदा परिवर्धन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों देखिए मृदा परिवर्धन को मृदा जनन भी कहते हैं। मृदा परिवर्धन को मृदा जनन भी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है बृहद जलाशयों में अधिक तापमान होता है। देखिए दोस्तों बहुत बड़े-बड़े जलाशय अगर रहते हैं तो वहाँ पे तापमान बहुत अधिक होता है, लेकिन किस स्तर पे? देखिए जब भी बहुत ज़्यादा बड़ा जलाशय है तो ऊपर जो होता है तापमान बहुत अधिक होता है, जबकि नीचे का तापमान जो होता है वो कम होता है। अर्थात बृहद जलाशयों में अधिक तापमान होगा ऊपरी स्तर में। ठीक है, अगला है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, दृढ़ पर्णी, दृढ़ पर्णी वन क्षेत्रों की विशेषता क्या होती है? तो दोस्तों देखिए दृढ़ पर्णी वन की विशेषता जो होती है, जैसे सदाबहार वन की विशेषता से अलग, जैसे घास वन, अभी हम लोग ऊपर पढ़े हैं कि जहाँ पर गर्मी में भारी बारिश हो तो गर्मी में भारी बारिश जब होती है तो वहाँ पे घास बहुत ज़्यादा उग जाते हैं। इसी का विरोध करने के लिए जब गर्मी में कम वर्षा हो तो वहाँ पे उगते हैं दृढ़ पर्णी वन क्षेत्र। क्या पाए जाते हैं वहाँ पे? दृढ़ता के साथ घास नहीं उगती है तो वहाँ पे दृढ़ पर्णी वन पाए जाएंगे, जहाँ पे गर्मी में कम वर्षा और शरद ऋतु में ज़्यादा वर्षा होती है। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखेंगे, वे मृदाएं जिनमें विभिन्न पोषक विलयकों की इष्टतम सांद्रता पाई जाती है उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे सुपोषी कहते हैं। ऐसी मिट्टी जहाँ पे पोषक विलायक की इष्टतम सांद्रता पाई जाती है, यानी पोषक जो है अपना काम अपने से कर लेगा, तो उसे क्या कहेंगे? स्वपोषी कहेंगे। ठीक है, अगला है मृदा में उपस्थित अपक्षयित होने होते कार्बनिक पदार्थों को क्या कहते हैं? तो देखिए दोस्तों मृदा में उपस्थित अपक्षयित, अपक्षयित का मतलब जो मृदा में उपस्थित सामान होते हैं सड़ उड़ जाते हैं, तो उसे आप क्या कहते हैं? ह्यूमस कहते हैं। क्या कहते हैं? ह्यूमस कहते हैं। अगला क्वेश्चन है मृदा परिच्छेदिका का संस्तर जिसमें कार्बनिक पदार्थ प्रचुर मात्रा में होते हैं वह कौन सा होता है? तो देखिए दोस्तों डी, डी सन स्तर जो होता है इसमें कार्बनिक पदार्थ जो है प्रमुख मात्रा में होते हैं। अब इन चारों स्तरों के बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। देखिए दोस्तों मृदा परिच्छेदिका को इंग्लिश में सॉइल प्रोफाइल कहते हैं। सॉइल माने मिट्टी, प्रोफाइल माने परिच्छेदिका। अब यहाँ पे देखिए चार प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहला होता है हॉरिजेंटल एच, जैसे संस्तर लिखा है इसे इंग्लिश में लिखेंगे तो इसे हॉरिजेंटल, हॉरिजेंटल ए लिखेंगे। तो हॉरिजेंटल ए कहिए चाहे संस्तर, सन स्तर ए कहिए, तो यह मिट्टी का सबसे ऊपरी भाग होता है। जैसे मान लीजिए इस तरीके से अगर मिट्टी बना दिया गया तो मिट्टी का जो शीर्ष भाग होता है, सबसे ऊपर वाला भाग होता है, वही आपका कहलाएगा क्या? ए स्तर कहलाएगा। क्या कहलाएगा? ए सन स्तर कहलाएगा। इसी को शीर्ष मृदा या ऊपरी मृदा भी कहते हैं। उसके बाद जो नीचे संस्तर बी आएगा, सन स्तर बी जो आएगा, हॉरिज-, हॉरिजोन बी आएगा जो, तो हॉरिजोन बी जो आएगा उसे आप कहेंगे बी संस्तर, और इसका एक और नाम है जिसे कहेंगे अधोमृदा। क्या कहेंगे? अधोमृदा। तो ये सन स्तर बी का दूसरा नाम क्या है? तो दूसरा नाम है अधोमृदा, और इसे इंग्लिश में अगर कहना होगा तो आप कहेंगे सब सॉइल, क्योंकि ये मेन है तो इसके नीचे ये है तो ये सब सॉइल कहलाता है। ठीक है, उसके बाद तीसरा संस्तर आता है संस्तर सन स्तर डी, सन स्तर सी आता है। क्या आता है? सन स्तर सी आता है। और सी जो होता है इस परत तक लंबी जड़े वाले पौधे की जड़ें पहुंच पाती हैं। मतलब जैसे जो लंबी लंबी जड़ें वाली पौधे होती हैं तो पौधे यहाँ पे मिट्टी से शुरू होती हैं तो यहाँ तक पहुँच पाती हैं, इससे आगे कोई जड़ नहीं पहुँच पाती। यानी अगर पूछेगा कि जड़ कहाँ तक पहुँच पाती है तो जड़ सी तक पहुँच पाती है। ठीक, उसके बाद आएगा सन स्तर डी, सन स्तर डी आएगा। तो डी क्या है? इस स्तर में जैविक क्रियाएं नहीं होती, यहाँ पर कोई भी जिंदा चीज़ नहीं होगा। कहाँ पे? डी वाले में। यहाँ पे कोई भी चीज़ पहुँच ही नहीं पाएगा, ना ही पौधे की जड़ें पहुँच पाएंगी, यहाँ पे कुछ भी पहुँचेगा तो मर जाएगा। तो ये चीज़ होता है डी वाला। ठीक है, लेकिन अगर पूछेगा कि कार्बनिक मात्रा जो है सबसे अधिक किसमें पाई जाती है तो आपका सही जवाब होगा ओ स्तर में, संस्तर में सबसे ज़्यादा कार्बनिक पदार्थ जो है पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, उपजाऊ लोम मृदा में बालू व मिट्टिका का आदर्श अनुपात क्या होता है? तो दोस्तों देखिए, उपजाऊ लोम मृदा में बालू कितना चाहिए? पचास परसेंट। मिट्टिका कितना चाहिए? पचास परसेंट। यानी बालू और मृत्तिका दोनों का अनुपात जो होता है पचास पचास परसेंट होता है उपजाऊ लोम मृदा में। अगला क्वेश्चन है, मृदा में अम्लीयता कम करने के लिए मृदा में निम्न में से किसके चूर्णों का मिश्रण मिलाया जाना चाहिए?
अगर मृदा की अम्लीयता कम करेंगे, जैसे मान लीजिए सात से ऊपर अगर पीएच है तो क्षारीय है, सात पे है तो उदासीन है, सात से नीचे अगर करेंगे तो वह अम्लीय होगा। तो सात से नीचे कैसे करेंगे आप? सात से नीचे ऐसे करेंगे कि आप उसमें मिला देंगे चूना पत्थर। क्या मिलाएंगे? चूना पत्थर मिलाएंगे। क्या मिलाएंगे? चूना पत्थर आप मिलाएंगे तो उसका पीएच मान जो होगा सात से कम होगा, यानी अम्लीयता उसकी कम होती चली जाएगी। तो चूना पत्थर के साथ आप क्या मिलाएंगे? डोलोमाइट। डोलोमाइट और चूना पत्थर मिलाएंगे। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, नाइट्रोजन यौगिकीकरण करने वाला जीवाणु कौन सा है? नाइट्रोजन यौगिकीकरण करने वाला जीवाणु एजेटोबैक्टर है। कौन है? एजेटोबैक्टर है। अगला क्वेश्चन है, घास वन में पाई जाने वाली खाद्य श्रृंखला का सही क्रम कौन सा है? तो दोस्तों देखिए, घास को खाता कौन है? हिरन खाता है। और हिरन का शिकार कौन करता है? शेर करता है। और शेर को कौन खाता है? जू खाता है। और जू को कोई नहीं खा पाता है, अर्थात जू क्या है? शीर्ष उपभोक्ता है। तो जू जिसमें पहले दिया है वो तो अपने आप क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। जू को शेर खा पाएगा? नहीं। घास को शेर खाएगा, क्योंकि घास मांसा मतलब शेर मांसाहारी है, घास खाएगा ही नहीं। तो ये सब गलत हैं। दूसरा ऑप्शन आपका क्या है? सही। <clears throat> अगला है, परितंत्र का गतिक हृदय कहलाता है। परितंत्र का गतिक हृदय कहलाता है ऊर्जा प्रवाह व खनिज चक्र। दोस्तों अगर ऊर्जा प्रवाह ना हो तो परितंत्र का कोई मतलब ही नहीं होगा। परितंत्र सारे मतलब जो खाद्य श्रृंखला बनी है सारी टूट जाएंगी, ऊर्जा का प्रवाह रुक जाएगा। तो जो बात कर रहा है कि परितंत्र को गतिशील बनाए रखने के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है, तो सबसे महत्वपूर्ण है कि ऊर्जा का प्रवाह होना चाहिए। ऊर्जा का प्रवाह अगर रुक गया, जैसे सारे के सारे उत्पादक मर गए, तो वहीं पे जो है परितंत्र का गतिक हृदय मर जाएगा। ठीक है, अगला है परितंत्र में होती है, तो परितंत्र में क्या होती है? तो परितंत्र में देखिए ऊर्जा होती है और खनिज दोनों में हानि होती है। दस परसेंट ऊर्जा जाती है और नब्बे परसेंट क्या होती है? हानि होती है। तो ऊर्जा का लाभ वाला तो सबसे पहले ही क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। ऊर्जा का लाभ वाला जितने भी होंगे सब गलत हो जाएंगे। दोनों चीज़ों की हानि होती है, ऊर्जा की भी हानि होती है और खनिजों की भी हानि होती है, दोनों की हानि होती है। अगला है खाद्य श्रृंखला के आधार पर जीवधारी होते हैं। तो खाद्य श्रृंखला के आधार पर जीवधारी कैसे होते हैं? तो दोस्तों जीवधारी होते हैं प्रकाश संश्लेषी पादप। अगर प्रकाश संश्लेषण होगा तो सारे के सारे जीवधारी जो होंगे वह जिंदा रहेंगे, अन्यथा कोई जिंदा नहीं रहेगा। तो सबसे महत्वपूर्ण जीवधारी होते हैं प्रकाश संश्लेषी पादप। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौंतीस। तो यहाँ पे है निम्नलिखित में से किस कार्य से पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ता है? तो दोस्तों देखिए <clears throat> पारिस्थितिक संतुलन बिगड़ेगा कब? जब वनारोपण करेंगे तब नहीं, जब वन ढेर सारा बसाएँगे, ढेर सारा पेड़ लगाएँगे तब तो संतुलन नहीं बिगड़ेगा, कोई दिक्कत। सामाजिक वानिकी कार्यक्रम करेंगे तब भी नहीं, वन महोत्सव करेंगे तब भी नहीं, लेकिन जब लकड़ी काटना शुरू कर देंगे तो पारिस्थितिक संतुलन क्या हो जाएगा? बिगड़ जाएगा। अगला है दस प्रतिशत का नियम देने वाले वैज्ञानिक कौन है? तो कौन है? लिंडमैन है, ठीक है, उन्नीस सौ बयालीस में दिए हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, जीवों के खाद्य स्वभाव में जिनकी विविधता होती है खाद्य श्रृंखला उतनी ही क्या होगी? <clears throat> मतलब कि खाद्य के खाद्य स्वभाव में जितनी भी विविधता होगी, जितनी विविधता होगी खाद्य श्रृंखला उतनी ही क्या होगी? अधिक लंबी होगी। ज़्यादा विविधता होगी तो खाद्य श्रृंखला ज़्यादा लंबी होगी। अगला क्वेश्चन है, परितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत है। तो दोस्तों देखिए, परितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत कभी भी पूछे तो उसका आंसर आप बताएँगे, क्या बताएँगे? सूर्य का प्रकाश। क्या बताएँगे? सूर्य का प्रकाश। क्योंकि सूर्य का प्रकाश अगर नहीं होता तो उत्पादक प्रकाश संश्लेषण के द्वारा अपना भोजन ही नहीं बना पाते और खाद्य श्रृंखला शुरू में ही क्या हो जाती? नष्ट हो जाती। इसीलिए परितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत जो है सूर्य को माना जाता है। किसी भी परितंत्र में कालांतर में जीवों की संख्या अगर स्थिर हो जाती है तो जीवों की संख्या स्थिर होने का कारण क्या कहलाता है? तो दोस्तों देखिए, अब घटक अगर है, <clears throat> उत्पादक है, पर्णहरित है, मतलब पर्णहरित है, उत्पादक है, खूब भोजन बन रहा है प्रकाश संश्लेषण के द्वारा, और जितने भी वेस्ट मटेरियल हैं उनको अब घटक खा जा रहा है, तो हमेशा जीवों की संख्या स्थिर रहेगी। जितने उत्पादक रहेंगे, मान लीजिए उत्पादक बढ़ेगा, शाकाहारी बराबर, मांसाहारी बराबर, सर्वाहारी बराबर ही पड़े रहेंगे। तो यह कारण है, तो इनमें से सभी इसका सही उत्तर होगा। अगला है, किसी परितंत्र में होते हैं। तो दोस्तों देखिए, किसी परितंत्र में जैविक और अजैविक घटक दोनों होते हैं। आपको परितंत्र की परिभाषा पूछा है कि किसी परितंत्र में, अभी यहाँ पे तो ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन परितंत्र की सीधी परिभाषा है कि किसी विशेष क्षेत्र में जैविक तथा अजैविक पदार्थों के बीच में जो भी अंतःक्रिया होती है, जो भी अंतर संबंध होता है, उसी को क्या कहते हैं? परितंत्र कहते हैं। तो परितंत्र आते ही आप जैविक और अजैविक पदार्थ को खोजेंगे। अगला क्वेश्चन है, वन्य जीवों को मारने तथा वनों को काटने से क्या होगा? तो दोस्तों देखिए क्या होगा, मृदा अपरदन होगा, बाढ़ आएगा, सूखा पड़ेगा, तो उपयुक्त सभी सही है। अगर आप वनों को काटेंगे तो वन ही तो वर्षा को आकर्षित करते हैं, बादल को आकर्षित करते हैं, तो वन को काटने के बाद आपका जो है सूखा पड़ना लाजमी है, सूखा पड़ जाएगा। उसके बाद जब वन को काट देंगे तो दो पेड़ों के बीच में जो मिट्टी एकदम कड़ी कड़ी रहती है वह हमेशा बारिश में क्या होगी, एक जगह से दूसरी जगह जाएगी, तो उर्वरता खत्म हो जाएगी, अर्थात मृदा अपरदन होगा। और वन काटने से सबसे बड़ी बात है कि सी ओ टू ऊपर जाके एक लेयर बना लेगी और एक लेयर बनाएगी तो ग्रीन हाउस इफेक्ट होगा और तापमान इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि हो सकता है कि बहुत ज़्यादा वर्षा हो जाए, यानी बाढ़ आ सकती है। तो कोई भी कारण हो सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा परितंत्र प्राकृतिक परितंत्र है? देखिए दोस्तों, हम प्राकृतिक परितंत्र की बात करेगा तो यहाँ पे आप सोचेंगे कि ऐसा परितंत्र जो प्रकृति के द्वारा बना है, जिसे कोई आदमी नहीं बनाया है। तो देखिए गेहूँ का खेत तो आदमी बनाया है तो यह जो है कृत्रिम परितंत्र है। आम का बाग आदमी बनाया है तो यह भी है कृत्रिम परितंत्र। एक्वेरियम आदमी बनाया है तो ये भी है कृत्रिम परितंत्र। लेकिन घास का मैदान कैसा परितंत्र है? घास का स्थल स्वतः बना है तो यह होगा प्राकृतिक परितंत्र। अगला है, जैवमंडल में एक ही जात की संख्या को क्या कहते हैं? देखिए जैवमंडल में एक ही जात के, जैसे आदमी है तो ढेर सारे आदमी हैं तो उसे क्या कहेंगे? जनसंख्या कहेंगे। क्या कहेंगे? जनसंख्या। जैवमंडल में एक ही जात के सभी को कहेंगे जनसंख्या। और जैव समुदाय कहेंगे कैसे, किसको? जैसे भैंसों का समुदाय, दस तो भैंस हैं एक तरफ आ रही हैं तो भैंसों का समुदाय है, दस तो बकरी है एक तरफ से आ रही है तो बकरियों का समुदाय है, उसी को आप क्या कहेंगे? जैव समुदाय। ठीक है, अगला है एक से अधिक जातियों का समूह जो किसी स्थान पर रहता है उसे क्या कहते हैं? तो देखिए दोस्तों आ गया अपने आप, उसे क्या कहेंगे? जैव समुदाय। जैसे एक से अधिक एक जंगल है तो उसमें भैंसों का समुदाय रहता है, हाथियों का समुदाय रहेगा, मछलियों का समुदाय रहेगा, चिड़ियों का समुदाय रहेगा, यानी इन सब का समूह रहेगा, उसी को आप कहेंगे जैव समुदाय। अगला क्वेश्चन है इकोलॉजी या पारिस्थितिकी शब्द देने वाले कौन थे? तो देखिए अर्नेस्ट हैकल ने अठारह सौ उनहत्तर में इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। अगला है प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऊर्जा का कितना प्रतिशत भाग रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो पाता है, यानी कितना परसेंट भाग होता है जिसका यूज पेड़ पौधे करते हैं। तो दोस्तों देखिए केवल एक से दो परसेंट सूर्य से जो भी प्रकाश मिलता है उसका एक से दो परसेंट केवल पेड़ पौधे अपना भोजन बनाने में प्रयोग करते हैं, ज़्यादा नहीं, कितना? एक से दो परसेंट बस। अगला है रचना एवं कार्य की दृष्टि से जैव समुदाय एवं वातावरण एक तंत्र की भांति कार्य करते हैं, इसे क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं पारिस्थितिक तंत्र। देखिए यहाँ पे आपको हमने परिभाषा भी बताया है कि जैव समुदाय एवं वातावरण के बीच में जो भी अंतःक्रिया होती है उसी को क्या कहते हैं? परि-, पारिस्थितिक तंत्र या परितंत्र कहते हैं। पारिस्थितिक तंत्र या परितंत्र कहते हैं। दोनों ऑप्शन तो यहाँ पे सेम दे दिया है इसको, आप यहाँ पे देखिए पारिस्थितिकी केवल रहेगा। ठीक, तो देखिए जैव समुदाय में जैव समुदाय में सजीव चीज़ें सारी आ जाएंगी, उनका वातावरण से जो भी, अब वातावरण में निर्जीव चीज़ें भी मिलेंगी, तो वही आपका हो जाएगा पारिस्थितिक तंत्र। एक परितंत्र में शैवाल का स्थान होता है। तो दोस्तों एक परितंत्र में बताइए शैवाल शाकाहारी है? नहीं। शैवाल अपघटक है? नहीं। शैवाल उपभोक्ता है? नहीं। शैवाल में पाई जाती है क्लोरोफिल और हरी काई यहाँ पे लिखा है, तो प्रकाश संश्लेषण होगा या अपना भोजन स्वयं बनाएगा तो इसे स्वपोषी कहेंगे, इसीलिए शैवाल क्या होगा? उत्पादक होगा। एक परितंत्र में मानव व सभी जंतु होते हैं, तो मानव व सभी जंतु जो होते हैं वह उत्पादक पर निर्भर होते हैं, इसलिए सारे के सारे परपोषी या उपभोक्ता कहलाएंगे। ठीक, अगला क्वेश्चन है परितंत्र में बांझ का स्थान है। तो देखिए दोस्तों बांझ का स्थान है सर्वोच्च उपभोक्ता या शीर्ष उपभोक्ता भी इसको कहते हैं। बांझ को कोई खाने वाला नहीं है, मतलब सर्वोच्च उपभोक्ता का मतलब है कि ऐसा उपभोक्ता या ऐसे जंतु जो केवल और केवल मांसाहारी को खाएं और इन्हें खाने वाला कोई ना हो, उसे सर्वोच्च उपभोक्ता, शीर्ष उपभोक्ता या उच्च मांसाहारी के जीव कहते हैं। तो यहाँ पे बांझ जो होगा सर्वोच्च उपभोक्ता होगा।
परितंत्र में मानव क्या है? तो भैया परितंत्र में जो है मानव होता है क्या? सर्वाहारी। मानव क्या होता है? सर्वाहारी होता है। उसके बाद आगे हम लोग देखेंगे इक्यावन नंबर क्वेश्चन को दूसरे वीडियो से हम देखेंगे। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।